नमबर वन आप सब में कई लोगों तो मिर्च खाना काफी पसंद होगा लेकिन यह मिर्च दुनिया का सबसे होटेस चिली पेपर के नाम से जाना जाता है क्योंकि यह इतना थिका होता है कि अगर कोई बेक्ती इससे खा ले तो वह एना फिलेक्टिक सर्दमे का सिकार हो जाए नमबर टू आके बन करने पर जो हमें कलर दिखाई देता है वह बलेक नहीं बलकि एक यूनिक कलर होता है जिसका नाम है आईगे कराउट नमबर 3, ऐलेकचेंडर गणाँ बेल जिन्होंने टेलिफॉन की खोछ की थी लेकिन अपने पत्नी और माँ को कभी फोन नहीं किया क्योंकि वे दोनों बढ़ी थी नमबर फोर ऐसा मकई आपने कहीं देखा है क्योंकि इसे देखने से लगता है कि इसे स्टोन से बनाया गया है लेकिन सच है कि ये दुनिया के सबसे सुन्दर मकई माने जाती है जो सिर्फ अमेरिकान में उगाई जाती है इसका नाम है गलास चेर्म कॉर्ण नमबर फाइड बेबलोन नामक बेक्यानिक ने गनीत में बेस्टेन की जगा बेस्टेन का प्रियोग किया था यही कारण है कि एक मिनट में साथ सकेंट और एक सरकल में 360 डिगरी होता है अगर एक बक्तक के बच्चे ने पैदा होने के 10 मिनट बाद आपको देख लिया तो वो आपको ही मा समयनी लगेगी नमबर सेवन दुहजरिगाना में एक बंदर को पकिस्तान में गिप्तार कर लिया गया था क्योंकि उसने भारत का बॉर्डर पाल किया था नमबर एट गदे का दूट से सबसे मांगा पनीर बनाया जाता है क्योंकि इस पनीर के कीमत लगवग 78,000 रुपिय किलो तक होता है नमबर ने जोर वासुटन जो फर्स्ट उएस पसिडेन थे जो अपने मीड 20 के तसक से ही अपने दातों खुना सुरू कर दिये थे वो जीवन भर दात के दर्स से पिरीत रहें और वो जब 1789 में यूएस के फर्स पसिडेन बने तो उन्होंने एक नेकली दातों का एक सेथ पहना था नमबर 10 या एक लेटी पोलस सलफ्रीक नाम का एक मसरूम है जिसका सुवाद चीकन जैसा होता है इसे चीकन ओप दा उट के नाम से भी जाना जाता है इस परकार के मसरूम इरोप और उतरी अमेरिका में पाई जाते हैं नमबर 11 हामिंग बर्ड एक ऐसा बर्ड है जिसका वज़न एक रुपे सिक्के से भी कम होता है नमबर 12 एक बोना साई एपल ट्री है जो बहुत छोटा होने पर भी सेव देता है नमबर 13 अगर ब्रेन इमेजिन को दिखा जाये तो सबसे पहले आती है एक से रे जो सारे बोन को दिखाती है फिर आता है MRA Magnetive Resinance Angiography जो ब्रेन की धमनी और बलर सेल के इमेज को दिखाती है और अगर उससे भी धी जाये तो MRI, Magnetic Residence Imaging जो brain के सारे पार्ट की इमेज को दिखाता है फिर उसके बार आता है पेट स्केन, Positron Emission Tomography जो brain के सारे गतिव विडियो के इमेज को दिखाता है और आखरी में आता है CT scan, Computed Tomography जो brain के bone, blood cell और साय टिशू के इमेज को दिखाता है नमबर 14, हर विक्ति के चलने का average दिखा जाये तो वो अब 7500 कदम पर दिन चलता है और अगर 80 वर्ष तक जिवीत रहा जाये तो वो अब पूरे life में करीब 21,62,25,500 कदम चल चुका होगा और 11,00,000 मिल दूरी तै कर चुका होगा जो पृतिवी के 4 और लगबर 5 पर चलने के बराबर होता है दुनिया की पहली सेलफी 1849 में रोबर्ट कॉन्ने लियम नाम के बेक्ती ने ली थी उस समय सेलफी लेने में इने 3 मिनट का समय लगा था और दोस्तो इस वीडियो को लाइक और सेट जरूर करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करतें थैंक्यू दोस्तो